Hello friends, welcome back. I am vivek singhal from tradingwithvivek.com और आज हम बात करने वाले हैं vedanta लिमिटेड के बारे में। vedanta एक कॉन्ग्लोमरेट है जिसमें जो माइनिंग कॉन्ग्लोमरेट है, इसमें ये स्टील भी निकालते हैं, जिंक भी निकालते हैं और बाकी भी काफ़ी चीज़ें हैं, एल्यूमिनियम भी है और साथ में कच्चा तेल भी है, क्योंकि केर्न इंडिया लिमिटेड जो पहले कंपनी हुआ करती थी वो इसमें मर्ज हो गई थी। सो यहाँ पर जब हम vedanta की बात कर रहे हैं तो vedanta की बात इसलिए कर रहे हैं, I am getting continuously a lot of queries about it कि विवेक भाई इसमें काफ़ी लॉस हो रहा है, क्या किया जाए। तो 341 जो प्राइस था वहाँ से 31% टूटा हुआ है और कोविड के बाद जो इसका प्राइस 440 चला गया था वहाँ से ये 47% डाउन है। तो ऐसे में क्या किया जाए, और पिछले कुछ दिनों से ये लगातार डाउन ही जा रहा है। ये ऑलमोस्ट 17% डाउन गया है पिछले कुछ दिन में। लेकिन अगर इस स्टॉक की एक बेसिक नेचर देखें तो स्टॉक की बेसिक नेचर क्या है, कितने परसेंट ये डाउन जाता है, तो ये 81% डाउन गया, 82% डाउन गया कोविड से पहले जो इसका हाई था। उससे पहले भी एक बार इसने ऐसे ही स्विंग बनाया तो यहाँ पर ये अगेन 81% डाउन गया था। इससे पहले अगर हम देखें कि जो इसने स्विंग हाई एंड लो बनाया तब ये कितने परसेंट डाउन था, तब भी ये 76%, 75% डाउन था। इससे पहले भी यहाँ पर ये ऑलमोस्ट 70%, 72% डाउन था। तो इस स्टॉक की एक हैबिट है कि बहुत बड़ी बड़ी स्विंग्स में ट्रेड करना, मीन्स ऊपर जाना फिर 70% टूट जाना, फिर ऊपर जाना 76% टूट जाना, फिर से ऊपर जाना फिर 80% टूट जाना, फिर से ऊपर जाना फिर 80% टूट जाना, और अभी फिर से ये 47% के आसपास डाउन है, 49% के आसपास डाउन है। अगर हम यहाँ पर इसके सारी ड्राइंग्स एक बार हटा लेते हैं तो ये सीधा सीधा नजर आता है, यहाँ पर ये अच्छा खासा फिर से डाउन है। टोटल 53% डाउन गया था, लेकिन आज के डेट में भी अगर लेकर चलने लगे तो 47% के आसपास ये डाउन है। ये अच्छा खासा डाउन है। और यहाँ पर फिर एक क्वेश्चन ये निकल कर आता है, विवेक भाई क्या इसमें बने रहना सही है? Because majority of people ने इसको अगर खरीदा है तो यहाँ खरीदा है, क्योंकि वो एक जनरल सी हैबिट है सभी की, जब रैली आ जाए तब खरीदना और अच्छे से चार्ट पैटर्न्स को टेक्निकली एनालाइज नहीं करना। अगर हम यहाँ पर एक चार्ट पैटर्न्स देखें भी तो चार्ट पैटर्न में हमें कुछ चीजें साफ साफ नजर आती हैं। जैसे मैं आपको बताता हूँ कि ये एक reverse head and shoulder pattern भी नजर आता है, कप विद हैंडल पैटर्न भी कह सकते हो उसको, कि हमने इस तरीके से ये एक पैटर्न बनाया, बार बार यहाँ पर पैटर्न बना इस तरीके से, और यहाँ से ब्रेकआउट भी हुआ। आप ध्यान से समझना इस बात को ठीक से, यहाँ पर ये ब्रेकआउट हुआ this candle that is 19 जनवरी। लेकिन मैं एक चीज कहता हूँ, ब्रेकआउट वाली कैंडल जो है उसका जो हाई बने उसके हाई के ऊपर जब तक क्लोज ना हो ग्रीन कैंडल के साथ, तब तक वो ब्रेकआउट कंफर्म नहीं होता। तो यहां पर ये ब्रेकआउट कंफर्म नहीं हुआ और जब ब्रेकआउट कंफर्म नहीं हुआ तो फिर ये नीचे आ गया और ये पैटर्न एक्चुअल में वैलिड पैटर्न था ही नहीं। अब कई बार हम अगर पैटर्न पूरा नहीं होता उससे पहले भी परचेज कर लेते हैं, लेकिन वो हम तभी परचेज करते हैं जब वो कंपनीज V40 companies का एक पार्ट हो। V40 and V40 next को लेकर मैंने अलग से वीडियो बनाई हुई है। सो V40 में कौन सी कंपनीज हैं जिनके बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत है ही नहीं, जो रेगुलर बिजनेसेस हैं और डेली रूटीन में जिन कंपनीज के प्रोडक्ट्स या सर्विसेज की हमें जरूरत है। लेकिन ये एक ऐसी कंपनी नहीं है, ये साइक्लिकल कंपनी है और साइक्लिकल होने के साथ में यहाँ पर मैनेजमेंट के ऊपर बहुत सारे डाउट्स आते हैं। वो डाउट्स कैसे आते हैं? डाउट्स क्या, वो साफ साफ है कि इस कंपनी की मैनेजमेंट की जो एक्टिविटीज रही हैं पिछले 2-2.5 साल से 3 साल से, उससे पहले मैं बात नहीं करना चाहूंगा, लेकिन लास्ट 2-3 ईयर से जो भी एक्टिविटीज रही हैं उस बात से साफ साफ पता चलता है कि उनका कोई भी एक्शन जो माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स हैं, माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स मीन्स जो रिटेल शेयर होल्डर्स हैं, people like you and me, उनके फेवर में बिल्कुल नहीं है। They don't care about us और जो भी डिसीजन लेते हैं सिर्फ और सिर्फ अपने फायदे के लिए लेते हैं, कंपनी के फायदे के लिए भी नहीं लेते, सिर्फ अपने पर्सनल हित में लेते हैं। यस, मैं इस बात को बिल्कुल साफ साफ कह रहा हूं और ये कोई एलिगेशन नहीं है, ये डेटा बताता है और जो डेटा इस बात को बताता है मैं आपके सामने शेयर कर रहा हूं। So this is based on the public figures, जो पब्लिक में डेटा पोस्टेड है ना, जो ऑडिटेड डेटा है, जो मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स में पोस्टेड है, जो बैलेंस शीट को सबमिट किया जाता है NSE BSE पर, ये उसकी एक्सप्लेनेशन है। मेरा पर्सनल, मेरे पास कोई इनसाइडर इंफॉर्मेशन नहीं है और मैं इनसाइडर इंफॉर्मेशन रखने के फेवर में भी नहीं होता, क्योंकि enough money can be made अगर हम मार्केट में जो डेटा अवेलेबल है, जो इंफॉर्मेशन अवेलेबल है, उसी को अच्छे से समझकर हम ट्रेड कर लें तो बहुत पैसा बनता है और अपने आप को सिक्योर भी रख पाते हैं। यहाँ पर प्रॉब्लम क्या है, यहाँ पर जब ये स्टॉक प्राइस काफी नीचे चल रहा था, मैं वापस से सारी चीजें हटाता हूं यहाँ से, 2020 की बात है, अक्टूबर 2020 की, ये ऑफर लेकर आए 86 रुपीस पर अपनी कंपनी को डीलिस्ट करने के लिए। ध्यान से समझना, कंपनी को डीलिस्ट करने के लिए 86 रुपीस पर ऑफर लेकर आए। और ये ऑफर कब आया? जब stock price was trading almost at the lowest level. Lowest level कितने साल के? बहुत सारे सालों के लोएस्ट लेवल पर। मैं वीकली चार्ट ओपन करके दिखाता हूं कि 86 रुपीस कहां आता है। 86 रुपीस को अगर हम यहाँ पर जो इन्होंने ऑफर किया था प्राइस अगर हम रखने लगे तो this is that level. और ये सेम लेवल है जब 2007 और 2006 में भी सेम प्राइस पर ये ट्रेड कर रहा था, यानी कि रॉक बॉटम प्राइस पर ये ऑफर लेकर आए, लेकिन ऑफर इनका सक्सेसफुल नहीं हुआ क्योंकि LIC जैसी कंपनी जो इसमें इन्वेस्टेड थी, जिन्होंने 6.37% पैसा लगाया हुआ था, उन्होंने 87 पर अपने शेयर्स को सरेंडर करने के बदले 320 का यहां पर प्राइस रखा कि 320 पर लेना है तो ले लो, अदरवाइज रहने दो।
तो यहां पर एक कैलकुलेशन की जाती है कि 90% शेयर होल्डर्स मिनिमम सरेंडर करने चाहिए या ऑफर करना चाहिए बायबैक इस डीलिस्टिंग के लिए, और उन 90% से ज्यादा, यानी कि जितना भी हुआ 90% से ज्यादा होना चाहिए, लेकिन जितना भी हुआ उससे ज्यादा अगर है तो उससे ज्यादा की कैलकुलेशन होगी, उनका एवरेज निकाला जाता है और उस एवरेज को यहाँ पर एक्सेप्ट करना होता है मैनेजमेंट ने। अगर मैनेजमेंट उस एवरेज प्राइस पर रेडी होती है तो वो डीलिस्ट कर पाती है, अगर उस प्राइस पर रेडी नहीं होती तो डीलिस्ट नहीं कर पाती। अब क्योंकि मेजोरिटी ऑफ बड़े बड़े इंस्टीट्यूशंस ने 320, 250 उस तरह के प्राइसेस पर ऑफर किया, तो जो एवरेज प्राइस निकल कर आया वो काफी ऊपर का प्राइस निकल कर आया। अब जब ऊपर का प्राइस निकल कर आया तो उतने पैसे देने को कंपनी ने मना कर दिया कि भाई हम इस प्राइस पर तो डीलिस्ट करने को तैयार नहीं है। तो यहां पर डीलिस्ट करने का पर्पस क्या था? पर्पस सिर्फ इतना था कि एक अच्छी कंपनी बिल्कुल पिटे हुए प्राइस पर यहां पर अब सारा का पूरी की पूरी कंपनी अपने फेवर में कर लो, अपने पास ले आओ और सिर्फ खुद ही हम कमाएंगे, किसी और को हम कमाने की बात नहीं करेंगे। अदरवाइज क्या होना चाहिए, ऐसे में डीलिस्ट करने के बदले कंपनी में बायबैक ऑफर लेकर आना चाहिए कि हमें लगता है, कंपनी को खुद को लगता है कि शेयर प्राइस बहुत ज्यादा सस्ता हो गया है और कंपनी की वर्थ ज्यादा है, लेकिन हम सबके साथ हैं और एक हायर प्राइसेस पर, जैसे विप्रो करती है, जैसे टीसीएस करती है, जैसे इंफोसिस करती है, उस तरीके से बायबैक लेकर आए अच्छे खासे प्राइस पर, और जिसको सबमिट करना है वो करे। लेकिन वहां पर डीलिस्ट करने की बात थी। लेकिन ये डीलिस्ट जो पूरा प्रोसेस था फेल हो गया, उतना प्राइस नहीं दिया इन्होंने। उसके बाद एक नया गेम खेला गया। वो नया गेम क्या है मैं आपको दिखाता हूं साफ साफ। वीडियो काफी आपको नॉलेज देगी। और इसके लिए हम गए सबसे नीचे शेयर होल्डिंग पैटर्न में। जब शेयर होल्डिंग पैटर्न में गए तो जिस टाइम पर इनका ये डीलिस्टिंग फेल हो गया, उस टाइम पर इनके पास शेयर होल्डिंग कितनी थी? 50%। प्रमोटर्स के पास शेयर होल्डिंग कितनी थी? 50%। उसके बाद इन्होंने क्या किया, मार्केट से शेयर्स परचेज किए 5%, मार्केट से ही शेयर्स परचेज करने शुरू कर दिए। और मार्केट से शेयर परचेज करने के लिए पैसा कहां से आया? इन्होंने अपने ही शेयर्स को गिरवी रखा। ध्यान से समझना, ये एक पूरा मैं आपको सारी बात बता रहा हूं कि किस तरीके से सारा गेम प्ले किया गया। This is a game and अगर इसको इंटीग्रिटी पॉइंट ऑफ व्यू से कहा जाए और जनरल माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स के हित को ध्यान में रखने की बात के हिसाब से किया जाए तो इसको स्कैम भी कहा जा सकता है। और ये स्कैम सबकी आंखों के सामने है। तो यहां पर 50% से 55% किया गया। ये 5% जो शेयर होल्डिंग बढ़ाई, इसके पैसे कहां से आए? इसके पैसे आए, इन्होंने जितनी भी अपनी होल्डिंग थी वो सारी की सारी गिरवी रख दी। आप यहां पर देख सकते हो एंटायर 100% शेयर्स जो प्रमोटर्स के पास थे, 100 के 100% शेयर्स इन्होंने प्लेज किए। अब बैंकर्स के पास इन्होंने शेयर्स प्लेज किए, बैंक से पैसा पर्सनल कैपेसिटी में उधार लिया और उस उधार लिए हुए पैसे से इन्होंने अपनी ही कंपनी के शेयर्स मार्केट से परचेज करने शुरू कर दिए। और जब मार्केट से शेयर्स परचेज करने शुरू किए तो यहां पर 50% से बढ़कर 55% हो गई। फिर 2 वीक्स में एक और वीक में इन्होंने कुछ नहीं किया। उसके बाद में इन्होंने 10% और शेयर्स परचेज कर लिए मार्केट से ही।
तो यहाँ पर 65% हिस्सेदारी हो गई। फिर उन्होंने वन क्वार्टर कुछ नहीं किया। वन क्वार्टर के बाद फिर से इन्होंने 4% 5% हिस्सेदारी मार्केट से परचेज कर ली और 69.69% हिस्सेदारी तक ये ले गए। ये हिस्सेदारी कहां से बेची गई? ये पब्लिक से भी इन्होंने शेयर्स उठाए, पब्लिक की शेयर होल्डिंग कम हो गई, यहाँ पर FII से भी लिया गया और यहाँ पर DII से भी लिया गया, यानी कि whoever want to sell, ये मार्केट से जितना भी आता जा रहा था सारा का सारा शेयर्स परचेज करते जा रहे थे। और ये इन्होंने बाइंग कब तक की? इन्होंने बाइंग की दिसंबर 2021 क्वार्टर तक। अब जब दिसंबर 2021 क्वार्टर तक इन्होंने बाइंग की, अगर हम एक बार शेयर प्राइस देखने लगे कि दिसंबर 21 तक यहाँ पर क्या प्राइस था, दिसंबर 21 हम यहाँ पर जाते हैं, सो दिसंबर 21 हमारा ये प्राइस निकल कर आता है 360 तक, यानी कि यहां तक कि इन्होंने इस पूरी रैली में इन्होंने यहाँ पर बाइंग की। इस पूरी रैली में इन्होंने अलग अलग टाइम पर बाइंग की होगी, एक क्वार्टर बाइंग नहीं की तो शायद वो क्वार्टर ऊपर रहा होगा। तो ऑफ कोर्स कोई भी बाइंग करेगा तो इस बात को ध्यान में रख के करेगा कि नीचे की रेंज में ही बाइंग की जाए। अब ठीक है, नीचे की रेंज में बाइंग की, उसके बाद में बाइंग करने के बाद सिनेरियो क्या आया यहाँ पर, अब इनके ऊपर प्रेशर है कि जो पैसा इन्होंने उधार लिया वो उधार पैसा इन्होंने वापस देना भी है ऑफ कोर्स। अब वो पैसा कहां से दिया गया, आप ध्यान से समझना। पहले तो अपनी हिस्सेदारी को 50% से बढ़ाकर 70% की गई, जो हम यहाँ पर देख सकते हैं साफ साफ 50% हिस्सेदारी से बढ़ाकर इन्होंने अपनी शेयर होल्डिंग को 70% तक किया। और 70% करके अब क्योंकि इनके सारे के सारे शेयर्स प्लेज हैं और इन्होंने जितनी भी ये बाइंग की है सारी सारी उधारी के पैसे से की है, वो उसको उधार को पे करने के लिए इन्होंने क्या किया, हम कैश फ्लो में जाते हैं और यहाँ पर कैश फ्लो में जाकर हम नीचे जाकर चेक करते हैं। हाँ, कैश फ्लो में गए हम लोग और कैश फ्रॉम फाइनेंसिंग एक्टिविटीज में गए। यहाँ पर हम चेक करते हैं जो डिविडेंड पेड है, डिविडेंड पेड इन्होंने अच्छा खासा यहाँ पर दिखाना शुरू किया और ये dividend paid 19,000 crore and last 12 months में this is 41,000 crore rupees का इन्होंने डिविडेंड पे किया। और ये डिविडेंड पे कितना किया, अगर आप डिविडेंड यील्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें सो this is 43.5%। इस हद तक यहां पर डिविडेंड को पे किया गया। अब ये डिविडेंड पे करने का यहां पर रिजल्ट क्या निकला, आप ध्यान से समझो फिर से कि हम यहां पर अमाउंट चेक करते हैं कि लास्ट 2 इयर्स में कितना डिविडेंड पे किया गया, 19,000 plus 41,000, so total is 60,000 crore, right. 60,000 crore rupees का डिविडेंड पे किया गया। अब इनके पास खुद के पास कितने शेयर्स हैं, 70% शेयर्स इनके खुद के पास हैं, right. We can see that कि 70% शेयर्स मैनेजमेंट के पास खुद के पास हैं या नहीं, 70% खुद के पास हैं। और 70% जब खुद के पास हैं, 60,000 करोड़ रुपीस डिविडेंड के रूप में पे किए गए, तो अपने पास कितने आए, 60,000 करोड़ का 70% मींस 42,000 करोड़ रुपीस। अब ये 42,000 करोड़ रुपीस का इन्होंने अपने आप को पेमेंट किया और ऑफ कोर्स 18,000 करोड़ का पब्लिक को भी गया, जो 30% पब्लिक है। पब्लिक में DII भी आता है, FII भी आता है और रिटेलर्स भी आता है। लेकिन इतना ह्यूज डिविडेंड तब क्यों नहीं दिया गया जब पहले से ही यहाँ पर 50% हिस्सेदारी थी? नहीं, 50% के केस में इतना सारा थोड़ी देते, क्योंकि फिर तो जनरल पब्लिक को भी चला जाता। एनीवेज, यहाँ पर गेम क्या खिला अब पूरा देखना कि 70% हिस्सेदारी भी हो गई और 50% से 70% बढ़ाने के लिए जितना पैसा चाहिए था, जो उधार लिया था, उसकी रिपेमेंट अपने आप ही डिविडेंड करके भी दे दी। अब अपने पास शेयर्स भी आ गए, अपने पास मैं कहता हूं कि कुछ भी किया या नहीं किया, लेकिन कुल मिलाकर 40,000 करोड़ रुपीस अपनी पॉकेट में आ गए। तो क्या डिविडेंड पे करना यहाँ पर विवेक भाई गलत है? आप क्या ये कहना चाह रहे हो? नहीं, बिल्कुल गलत नहीं है। सब कुछ लीगल ही किया गया है, सब कुछ रूल्स के मुताबिक ही किया गया है। और जब ऑपरेटर भी मार्केट से कुछ परचेज करता है ना और स्टॉक प्राइस को 3 टाइम्स ले जाता है और जमीन पर पटक कर वहीं रखे रखता है और बैड न्यूज भी देता है और सब कुछ होता है, तो वो भी सब कुछ लीगल ही होता है। यहाँ पर गन पॉइंट पर किसी से भी कुछ भी ट्रेड नहीं कराया जाता और यही रीजन है कि आंखों के सामने सब कुछ होता है और यहाँ पर किसी को कुछ भी नहीं कहा जाता, क्योंकि सब कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस के हिसाब से। ओनली प्रॉब्लम क्या है कि उन लोगों को रूल्स एंड रेगुलेशंस पता है और जो रिटेलर्स हैं वो अपने नेटफ्लिक्स देखने में बिजी हैं, उनको रूल्स एंड रेगुलेशन से कोई मतलब नहीं है। बस बाद में एक इल्जाम लगाने पे जरूर उनका मन आता है कि रिच लोग पुअर लोगों की पॉकेट काटते रहेंगे और उनके साथ यहाँ पर उनके साथ अत्याचार करते रहेंगे, अपनी जिम्मेदारी नहीं लेंगे। बस इतना पॉइंट है। यहाँ पर रिटेलर्स भी यही गलती करते हैं। मैं यहाँ पर अब फर्दर एक और चीज बताना चाहता हूं कि ये जो 40,000 करोड़ अपनी 42,000 करोड़ उनकी पॉकेट में गया और जो ये 60,000 करोड़ रुपीस का यहाँ पर डिविडेंड पे किया गया, यहाँ एक और चीज बहुत अच्छे से समझने की जरूरत है कि ये पैसा आया कहां से। बेसिकली अगर इसी डेटा को ठीक से समझा जाए तो यहां पर 29,000 करोड़ का तो इन्होंने जो डेट है वो रिपे किया लास्ट फाइनेंशियल ईयर में। ध्यान से समझना, बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। इन्होंने रिपे किया 30,000 करोड़, 29,000 करोड़, और फर्दर बोरोइंग कितनी ली इन्होंने, 42,000 करोड़। यानी कि 42,000 करोड़ की बोरोइंग ली, 30,000 करोड़ इन्होंने रिपे किए, तो 12,000 करोड़ रुपीस की फ्रेश बोरोइंग ली अपने आप को डिविडेंड पे करने के लिए। आप ध्यान से समझ पा रहे हो इस बात को कि अपने आप को डिविडेंड पे करने के लिए उधार पैसा लिया और इन्होंने अपने आप को डिविडेंड पे किया। अपने आप को ही कहा जाएगा क्योंकि यहां पर साफ साफ क्या नजर आता है कि जो रिजर्व 65,000 करोड़ थे वो कम होकर कितने हो गए, 40,000 करोड़, और जो बोरोइंग यहां पर 53,000 करोड़ थी वो बढ़कर कितनी हो गई, 66,000 करोड़। आप इस बात को ध्यान से समझो कि ये बैलेंस शीट के साथ क्या खिलवाड़ किया गया है यहां पर। अगर आप एक और चीज समझना, अगर ये डिविडेंड पे नहीं किया जाता तो क्या सिचुएशन होती। अगर डिविडेंड पे नहीं होता तो जो 53,000 करोड़ रुपीस का बोरोइंग था और 53,000 करोड़ की बोरोइंग में से अगर यहां पर जो डिविडेंड पे किया गया 41,000 करोड़ का, इसको बोरोइंग पे करने में यूज किया जाता तो 53,000 करोड़ माइनस 41,000 करोड़, कंपनी के पास सिर्फ और सिर्फ 11,000 करोड़ की बोरोइंग रह जाती और कंपनी अगले ही 6 महीने और में यहां पर ये डेट फ्री कंपनी हो जाती। समझो आप ध्यान से कि एक कंपनी की बैलेंस शीट को जहां पर बैंकों से लोन लेकर डिविडेंड पे किया गया, वो कंपनी एक तरफ तो यहां पर rock solid debt free company बन सकती थी और सारी जिंदगी कमा सकती थी, और साथ में एक और चीज इंपॉर्टेंट, एक ही साल में जो ये 7,000 करोड़ रुपीस का इंटरेस्ट पे कर रहे हैं ना, ये पूरा का पूरा इंटरेस्ट नेट प्रॉफिट में काउंट हुआ होता अगर यहां पर इस पूरे के पूरे बोरोइंग को यहां पर पे कर दिया गया होता तो कंपनी को जीरो डेट कंपनी बनाया जा सकता था, सारी जिंदगी नेट प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ाई जा सकती थी। और उसके बाद में क्या होता, जो नेट प्रॉफिट 12,000 करोड़ का अभी है और इंटरेस्ट इसमें साथ में ऐड होता 7,000 करोड़ का, ये टोटल कितना हो जाता 19,000 करोड़। 19,000 करोड़ के नेट प्रॉफिट से कंपनी हर साल कितना कुछ कर सकती थी। यहाँ पर इसको इंडिया की सबसे बड़ी कंपनी भी बनाया जा सकता था क्योंकि इनके पास सबसे बड़े भंडार हैं। प्राइवेट कंपनीज के ऊपर के पास गवर्नमेंट कंपनीज को छोड़ के इतने बड़े भंडार माइनिंग के किसी और कंपनी के पास नहीं है जितने इनके पास है। लेकिन यहाँ क्या है, यहाँ रिटेलर्स का ध्यान नहीं रखना, कंपनी उनकी होती ही नहीं है, रिटेलर्स की कंपनी नहीं होती है, यहाँ सिर्फ अपना ध्यान रखना है। जिस कंपनी को जीरो डेट बनाया जा सकता था उसको सिर्फ और सिर्फ अपने घर पर 42,000 करोड़ ले जाने के लिए कुछ नहीं सोचा गया, बैलेंस शीट की हालत खराब कर दी गई। और उसका रिजल्ट क्या निकला यहाँ बैलेंस शीट खराब होने का, कि जो debt equity ratio amazingly zero debt पे ला सकते थे, अभी वो कहां हो गई, उसकी हालत खराब हो गई। अब उसका रिजल्ट क्या है, उसका रिजल्ट मैं आपको बताता हूं। जो vedanta फॉक्सकॉन की जो डील थी, vedanta फॉक्सकॉन के साथ जो डील थी, उन्होंने डील को मना कर दिया और यहां पर दोनों ही अलग हो गए। Why Foxconn exit may not be bad news, anyways वो अपनी अपनी राय है यहाँ पर, लेकिन इन्होंने Foxconn dumps 19.5 billion Vedanta chip plan. क्यों? अगर आप इसको डिटेल में पढ़ोगे ना तो ये डिटेल में सिर्फ एक ही आंसर है फॉक्सकॉन का कि इनकी balance sheet pathetic balance sheet है। अब आज की डेट में ये कर्जे में डूब सकते हैं अगर यहाँ पर रॉ मटेरियल यानी कि माइनिंग जो आयरन ओर है या जो एल्यूमिना है या जो जिंक है, अगर इंटरनेशनल मार्केट में मेटल के प्राइसेस डाउन चले गए तो यहां पर ये शायद जो इंटरेस्ट पे करना होता है ना 8,000 करोड़ का, 7,000 करोड़ का, उसको भी पे नहीं कर पाएंगे और कंपनी लॉस मेकिंग कंपनी बन सकती है। ये रिस्क निकल कर आ रहा है, इसीलिए फॉक्सकॉन ने इस डील को स्क्रैप कर दिया। अगर ये डिविडेंड पे करने के बदले यहां पर इसको डेट फ्री कर लेते तो आप सोचो क्या होता, कंपनी आज की डेट में रॉक सॉलिड होती, फॉक्सकॉन vedanta के साथ करार करता और ये सबसे बड़े सेमी कंडक्टर बनाने वाले, चिप बनाने वाली कंपनी बन जाती। और जो प्रॉफिट अभी यहाँ पर 7,000 करोड़ प्लस 12,000 करोड़, जो ये प्रॉफिट है 12,000 करोड़ प्लस 7,000 करोड़, 19,000 करोड़ का प्रॉफिट, ये शायद 40-50,000 करोड़ के प्रॉफिट में जल्दी कन्वर्ट हो जाता, क्योंकि लगातार इस 20,000 करोड़ जो हर साल प्रॉफिट आता इसको न्यू वेंचर्स में इन्वेस्ट किया जा सकता था। लेकिन ऐसा कब सोचा जाएगा? ऐसा सब तब सोचा जाएगा, इंडियंस के बारे में कब सोचा जाएगा? आप ध्यान से समझना, इंडियंस के बारे में तब सोचा जाएगा जब मैनेजमेंट इंडिया में रहती हो, मैनेजमेंट इंडियन हो। क्या विवेक भाई मैनेजमेंट इंडियन नहीं है? आप खुद से सर्च करके देखो अनिल अग्रवाल जी कहाँ रहते हैं। वो इंडिया में नहीं रहते, वो लंदन में रहते हैं, उसी कंट्री में रहते हैं जहां से जहां हिंदुस्तान की जितनी भी सारी चीजें जहां से लूट कर वहां ले जाई गई उसी कंट्री में रहते हैं। जितने भी लोग यहाँ से भाग कर जाते हैं वो सारे के सारे यूके ही जाते हैं, क्योंकि वहां के जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं वो कुछ इसी तरह के हैं। तो कुछ बिजनेस करने के लिए जाते हैं, कुछ भाग कर जाते हैं, कुछ वहां रहकर माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स का हनन करने जाते हैं। तो मैं इस तरह की वीडियोस बहुत ज़्यादा बनाने के मूड में नहीं होता, लेकिन बहुत बार बहुत सारे लोग कहते हैं विवेक भाई आप क्लैरिटी लेकर तो आओ। फिर मेरा मन होता है कि 600 से ज़्यादा वीडियोस मैं बना चुका हूँ, अगर अभी भी क्लैरिटी मुझे ही लेकर आनी है तो आप कब करोगे यार? अपनी जिम्मेदारी खुद भी तो कभी लोगे। क्या ये डेटा ऐसा डेटा नहीं है जो आप सबको भी नजर आता हो? क्या आपको ये सब चीजें नजर नहीं आती? क्या शेयर होल्डिंग पैटर्न में ये चीजें नजर नहीं आती? क्या ऐसी कोई भी न्यूज है जो मैं हैंड रिटन लेकर आया हूं? क्या ये सारी न्यूज मैं गूगल पर आपके सामने सर्च नहीं कर रहा हूं? When everything is there, तो आप खुद से भी तो करो। या नेटफ्लिक्स में ही सारी जिंदगी निकाल देंगे, या दारू पीने में सारी जिंदगी निकाल देंगे, या दूसरों को यहाँ पर ब्लेम करने में सारी जिंदगी निकाल देंगे। अपनी जिम्मेदारी कभी तो खुद लोगे। सिर्फ वही लोग अमीर बनते हैं जो अपनी किस्मत की जिम्मेदारी अपने हाथ में लेते हैं। गरीब भी अमीर बन सकता है, there are a lot of examples. जहां तक अनिल अग्रवाल जी जो इस कंपनी के मालिक हैं, वो भी जब छोटे थे तो कोई बड़े नहीं थे। उनके आप पुराने इंटरव्यूज देखना, उन्होंने एक इंटरव्यू में ये भी बताया था जो मुझे याद है एग्जैक्टली मेरे पास क्लिप नहीं है आपके साथ शेयर करने के लिए, कि जब वो अपने गांव से आए थे धंधा करने, तो उनके मंदिर के पुजारी ने भी उनकी हेल्प की थी थोड़े से पैसे देकर। तो वो भी गरीब ही थे, वहां से उठे हैं। धीरू भाई अंबानी भी ऐसे उठे हैं, अदानी भी ऐसे उठे हैं। लेकिन यहाँ पर जब अदानी की बात आती है तो उनके खिलाफ बहुत कुछ बोला जाता है, लेकिन यहाँ आंखों के सामने सब कुछ गलत हो रहा है, यहाँ नहीं बोला जाता। क्यों ऐसा क्यों? क्योंकि शायद कुछ बड़े पॉलिटिशियन अदानी के बारे में बोलते हैं और उनके बारे में नहीं बोलते। बस जो उनके फॉलोअर्स हैं वो आंख बंद करके उन्हीं को फॉलो करना शुरू कर देते हैं। स्टॉक मार्केट में किसी के फॉलोअर मत बनो, स्टॉक मार्केट में डेटा को रीड करने के फॉलोअर बनो, स्टॉक मार्केट में सेल्फ स्टडी करना सीखो। और इसीलिए मैं किसी भी स्टॉक में यहाँ पर टिप देने की बात नहीं करता, आपके सामने आपको सिखाने का तरीका बताता हूँ, आपको सीखने का तरीका बताता हूँ कि कैसे आप खुद से सीखो। यहाँ पर अगेन जो स्टॉक प्राइस है उस पर मेरी कोई राय नहीं है, मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहता था कि कंपनी क्या कर रही है। Is it a legal scam? क्या ये ऐसा ही कुछ नहीं है जिसको वर्दी वाला गुंडा बोला जाता था? बचपन में एक नोवेल लिखा हुआ था, वेद प्रकाश शर्मा ने लिखा था, तब की बातें याद हैं क्योंकि तब नोबल्स रखे हुए देखते थे कॉमिक्स के बीच में, वर्दी वाला गुंडा, कुछ ऐसा ही है। तो यहाँ पर अपने आप को बेचारा समझने की जरूरत नहीं है, बेचारे आप खुद बने हुए हो क्योंकि आप खुद से स्टडी नहीं करते। कोई भी, अगेन मैं आपको याद दिला रहा हूँ, कोई भी गन पॉइंट पर आपसे ट्रेड नहीं कराता, ना बाय करने का ना सेल करने का। आप अपने अकाउंट में लॉग इन करके OTP के साथ खुद से ट्रेड कर सकते हो। आप ये किसी पर इल्जाम लगा ही नहीं सकते कि अनिल अंबानी गलत कर रहे हैं, मुकेश अंबानी गलत कर रहे हैं, अनिल अग्रवाल गलत कर रहे हैं या यहाँ पर गौतम अदानी गलत कर रहे हैं। आप खुद गलत कर रहे हो, अपनी जिम्मेदारी खुद से नहीं लेकर। यहाँ सतर्क होने की जरूरत है। वीडियो को शेयर करना, अगर दोस्तों को भी सिखाना कुछ चाहते हो, नहीं सिखाना चाहते हो तो जैसे खुद नहीं सीखते वैसे ही मत करना। एनीवेज मैं इस चीज़ को लेकर पुश नहीं करूंगा, लेकिन अपनी जिम्मेदारी खुद से लो। मैं सिर्फ और सिर्फ आपको रास्ता दिखा सकता हूँ, आपके अकाउंट में ट्रेड नहीं कर सकता, आपके माइंड में जाकर इंजेक्शन लगा के कुछ भर नहीं सकता। मैं सिर्फ आपको दिखा सकता हूं कि ये सच्चाई होती है। इस तरीके से खुद से गूगल पर सर्च करके आप सब कुछ खुद से सीख सकते हो। सीखोगे रिच बनोगे, नहीं सीखोगे तो खाने को दो रोटी तो अभी भी मिल रही है यहाँ पर। समझदार हो, समझ जाओ। कल फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद, जय भारत।